ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मीन राशी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको मान लक्षमी के असिरवास से अक्टूबर नवंबर और दिसंबर यान की शाल 2022 के आखरी तीन महीनों में बड़ी तूफानी खबर मिलेगी जिस खबर को सुनकर आप खुसी से जुहम उठोगे जादूस्तू मान लक्षमी के असिरवास से अक्टूबर नवंबर दिसंबर यान की साल 2022 के आखरी तीन महीनों में बन रहे दो राज योग, धन प्रात्ती योग, शरवाद शिद्धी योग और महालक्षमी योग में इन तीन महीनों में ये पाँच बड़े बदलाव होंगे जिस से आपका जीवन बदल जाएगा में ग्रहन अक्षत्रों की इस्तिती पूर्ण रूप से आपके बक्ष में शाबित होने वाली हैं, जा दूस्तू, इन तीन महीनों में ग्रहन अक्षत्रों के इसाब से आपको किनकिन चीजों से फायदा होगा, किनकिन चीजों से आपको शावधान रहना होगा, शाति साथ ग्रहनक्षत्रों के साथ से इन तीन महीनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकून और शटीक जानकरी इस वीडियो में हम देने वाले हैं जा दोस्तो इस वीडियो में हम आपके अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर यानि की साल 2022 के आखरी तीन महीनों के शटीक और संपून रासी फलके बारे में बताने वाले हैं वीडियो महत्पपून हैं शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें तो कि इस वीडियो में हम आपको आखरी में कुछ उपाय भी बताएंगे जिन उपायों को करकर आप अपने इन दिनों को और भी अच्छा और भैतर बना सकते हैं दोस्तो वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं मालक्षमी के सच्च भगत इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट्स बुक्स में जैमालक्षमी अवसे लिखें जिससे मालक्षमी का असिरवाद आपको शीदे बराब्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मा लक्षमी के असिरवास से आपके लिए अक्टूबर नवंबर दिसंबर यानि कि शाल 2022 के आखरी तीन महीनों का यह बहत्पपोने समय दोस्तों अब समय पूंड तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई महनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाहा में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसनता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफल ताहंसिल कर अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्मपूर्ण मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए ए प्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके ल दूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी अधिकता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ति के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बरतें कोई नकार अतमक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टानले की भी प्रबरती रहेगी व आलस की वजए से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अतमक कमियों को दूर करके आप बहतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ ज़्यादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सद्यूप्यों करें दोस्तों साथ कमाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भेह हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती है थोड़ा आदी में किसी प्रकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने काम काज के प्रती सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस संबंदित मामलों में चड़ चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताय भी प्राप्त होंगी कभी कभी आप आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारत्मक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तथा सौपिंग में समय व्य दायत्व हैं किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मद्बेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उत्सब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वैवारिक संबं मधुर रहेंगे परंतु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेशानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मत परणाम हासिल होंगे सेयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मदूर बना कर रखें जिस कार्यों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्य के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवश्चक्ता है नोकरी पेशा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्य चितर में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वाहन आप बगू भी करेंगे नौकरी पेसा व्यक्ती अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रकार का प्रियास ना करें क्योंकि किसी प्रकार की मान हानी के भी योग बन रहे हैं कुछ ने वेवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय बहुती आपको साबधानी बरतनी की आवश्चकता है जरासी भी लापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती है इस समय कार्रे की गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवश्चक है प आवकरी में अपने लक्षय को प्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेगी कार्य छेत्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंद विक्षित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्रे भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबबी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके लिए लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त के दरश्टी कौन से कफ और खासी की वज़े से गले में और छाती में सूजन महसूस होगी लापरवाही बिलकुल भ भी लेना आपके लिए आवश्यक है साती सात अपने खानपान बर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भोजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भोजन करें जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात अपने स्वास्त को और भी जाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें जा दोस्तों बात कर लेते हैं इन दिनों आपके लिए विशेश उपाई क्या रहेगा जा दोस्तों इन दिनों आप अधिक से अधिक जरूर्त मंदों लोगों की मदद करें अन धनका आप दान करें सामर्त स्रद्धा के नुशार कि जैसा आपको बने जितना आपको बने और शाथ शाथ एक उपाई यहवी विशेश तोर पर करें आप क्या करें प्रतेक शुक्रवार के दिन प्रतेक शुक्रवार के दिन आप खीर बनाएं कम से कम 11 शुक्रवार लगातार जा दोस्तों कम से कम 11 शुक्रवार लगातार अगर लगारतrar 11 शुक्रवार ना कर सकें तो लगारतार आपको तीन सुक्रवार तो करनी ही हैं क्या करें खीर बनाएं, खीर किस प्रकार बनाएं, दूद, चावल, मिसरी ढालें, इसमें आप इलाइची डालें तुझी का एक पत्ता इसके बाद खीर बनाने के बाद शप्र थम्मा लक्षमी को भोग लगाएं गाए को भोग लगाएं और फिर आप काली चीटियों के लिए थोड़ी खीर डाले जहां चीटियों के बिल बन वहाँ डाल दें आप ऐसा करने से यदि कोई करज है धन नहीं टिकता तो धन भी टिकने लगेगा आपके पास किसी न किसी माद्यम से धन की प्राप्ति आपको होने लगेगी बहुती लाबदाएक उपाएं विशेश लाब मिलेगा और साथी साथा आप क्या करें आप आप प्रतेक शुक्रवार को सुरह अस्त होने के समय शाम को शाम के समय क्या करना है घर के मुख्यदार पर आपको एक घीका दीपक जला दीना है उस दीपक में दो लौंग आपको डाल दीना है प्रतेक शुक्रवार को यह उपाए करें ऐसा करने से घर में शकारत्मक उड़ जाक अवास होगा घर में नकारत्मक उड़ जाए वे घर्शे निकलेगी और आपको इगर में धन्यदान में व्रद्दी होगी किसीन के शमाजनते आपको धन्यगे प्रापती होने लगेगी जादोर्स्तों इस वीडियो में आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर साल 2020 के आखरी तीन महिनों का संपूर शकी ग्राशिपल बताया सतनी साथ आपको उपाए बताए वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें ज़्यदा सेर करें, चैनल सब्सक्राइक करें, चैमा लक्षमी